यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ तेरा राजियों में 48 घंटे का अलर्ट जारी किया गया है जिसे देखते हुए हर्याना में शिक्षा विभाग ने स्कूलों को दो दिन बंद रखने का आदेश चारी किया है लेकिन शिक्षा विभाग के आदेशों की धच्चिया उड़ाई जा रही हैं हर्याना के कोसली में शिक्षा विभाग के आदेश के बाद भी स्कूल खुले हैं और जब प्रिंसिबल से इस बारे में पूछा गया तो वह ये कहते नजर आए कि पहले कैमरा बंद करो फिर आप से बात करते हैं हालांकि ये सवाल पूछे जाने पर कि क्या आप शिक्षा विभाग के आदेशों को नहीं मानते इस पर प्रिंसिबल ने कुछ कहने की बज़ाए बच्चों को वापस घर भेज़ दिया लेकिन सवाल ये है कि आखिर शिक्षा मंतरी राम बिला शर्मा के भारी बारिश और तुफान आंधी की चेतावनी दी गई थी आशंका जताए गई थी कि भारी बारिश और तुफान से काफी नुकसान हो सकता है ऐसे में हर्याना सरकार ने और खासकर के शिक्षा मंतरी राम बिला शर्मा ने ये आदेश जारी किये थे कि दो दिन के लिए ह खास करके चतावनी मिलने के बाद और जहां एक तरफ अधिकतर जो स्कूल है चाहे वो सरकारी स्कूल हो चाहे वो गया सरकारी स्कूल हो वो बंद है हर्याना में ऐसे में कौसली का एक स्कूल जिसे की खोला गया बच्चे वहां पहुंचते हैं आटो में और स्कूल बस में रो लेकिन फिर जब हमारे समवादादा ने कहा कि क्या आपको शिक्षा विभाग की तरफ से शिक्षा मंत्री के जो आदेश हैं वो नहीं मिले हैं तो इसके उपर जबाब देने के बचाए प्रिंसिपल ने स्कूल के बच्चों को वापस घर बेच दिया बात घर भेचने की नही क्या प्रिंसिपल ने क्यों स्कूल के बच्चों को छुटी नहीं की ये बड़ा सवाल है और ये बहुत बड़ी लापरवाही भी है